नमस्ते दोस्तों, मैं हूं Shivam Divakar. आप देख रहे हैं Shivam Divakar यूट्यूब चैनल। आज से पहले हमने कई सारे वीडियो बनाए हैं mukherjee nagar के, और सबसे ज़्यादा जो डिमांड रहती है जो हरियाणा के upsc aspirant हैं, वो हमसे ये कह रहे थे शिवम भाई जो हरियाणा के स्टूडेंट हैं आखिर उनसे नाराज़ क्यों हो, आप उनके साथ वीडियो क्यों नहीं बनाते। तो आज हमें हरियाणा के दो एस्पिरेंट मिल चुके हैं जो कि पायल पीजी में रहते हैं, और ये दोनों लोग काफ़ी अच्छे दोस्त हैं। एक का नाम है अन्नू और एक का नाम है रितिका। इन लोगों से ही बात करेंगे। और सबसे अच्छी बात मुझे ये लगी कि ये दोनों लोग सेल्फ स्टडी करते हैं, इन्होंने कोई भी coaching ज्वाइन नहीं किया, खुद से यूपीएससी की तैयारी करते हैं। इनसे ही बात करते हैं हरियाणा में ये कहाँ से हैं और किस तरीके से अपनी पूरी तैयारी करते हैं। आपका नाम रितिका है, आप बताइए यहाँ पे ये जो यूपीएससी का हब है mukherjee nagar और एसएससी का, यहाँ पे आप लोग दोनों लोग सेल्फ स्टडी करते हैं, क्या कोई प्रॉब्लम समस्या आती है?
नहीं, ऐसी अभी तक तो मतलब कोई समस्या नहीं आई है, बल्कि अ, अच्छा ही है, मतलब अ, अच्छा एनवायरनमेंट है और बुक्स वगैरह अच्छे से अवेलेबल हो जाती हैं तो अच्छे से पढ़ाई हो जाती है।
आपने अपनी जो शुरुआत है, क्योंकि जो न्यू एस्पायरेंट होते हैं उनके सामने एक समस्या ये आती है कि हम अपनी शुरुआत करें तो कहाँ से करें बिना coaching के, तो आपने कैसे की है? क्या शुरुआत में एनसीईआरटी पढ़ी है?
देखो, मेरा अ, जो बैकग्राउंड है वो साइंस बैकग्राउंड रहा है हमेशा से। तो जो एनसी पहले मैंने अपनी शुरुआत एनसीईआरटी जो बेसिक बुक्स हैं हिस्ट्री, पॉलिटी या इकोनॉमी की, वो पढ़ी हैं। और फिर उसके बाद जब उनमें बेसिक क्लियर हो गया दो तीन बार रिवाइज करके, और उसके बाद फिर मैंने अ, जो स्टैंडर्ड बुक्स हैं उनको पढ़ा है।
आपका ऑप्शनल क्या है?
ज्योग्राफी।
ग्रेजुएशन क्या आपका कंप्लीट हो गया है?
हाँ जी, ग्रेजुएशन कंप्लीट हो गया मेरा।
कहाँ से किया है आपने?
जाकिर हुसैन कॉलेज से किया, डीयू से।
आप यहाँ पे सेल्फ स्टडी कितने घंटे करते हैं, लगभग डेली कितने घंटे पढ़ लेते हैं, और क्या लाइब्रेरी भी जाते हैं?
अ, मैं पहले लाइब्रेरी जाती थी, बट अब जैसे एग्ज़ाम पास में आ रहा है तो लाइब्रेरी में थोड़ा जाने आने में टाइम वेस्ट होता है, तो अब रूम में ही पढ़ते हैं। और कोई फिक्स नहीं है आवर, कभी ज़्यादा हो जाते हैं कभी कम, but basically eight to ten hour का रहता है कि हाँ हो जाए, कभी कम भी हो जाते हैं।
यहाँ पे जो एस्पिरेंट आते हैं वो ये सोचते हैं कि हमारे गांव में या आसपास में coaching हम नहीं ले पाते हैं, यूपीएससी लेवल की नहीं है इसलिए आते हैं।
हम्म।
लेकिन आप लोगों का यहाँ पे मुझे एक अलग ही जलवा देखने को मिल रहा है कि सेल्फ स्टडी करते हैं। ऐसा क्यों, आपने coaching क्यों ज्वाइन नहीं किया?
देखो, बेसिकली क्या है कि हर किसी का अपना तरीका होता है पढ़ने का। किसी को लगता है कि वो किसी और दूसरे से समझेंगे तो उनको बेटर अंडरस्टैंडिंग होगी। मुझ मेरा हमेशा से यह था कि मैं सेल्फ स्टडी से ज़्यादा चीज़ें ग्रेस्प कर पाती हूँ, तो इसलिए मैंने बुक्स को ही अपना मतलब बेसिक सोर्स बनाया। coaching की मुझे अ, समझ आ गई चीज़ें तो मुझे ज़रूरत नहीं पड़ी। और कुछ कुछ जैसे कहीं प्रॉब्लम आती है तो ऑनलाइन यूट्यूब पर आजकल बहुत चीज़ें अवेलेबल है, तो वहाँ से प्रॉब्लम क्लियर हो जाती है।
वैसे भी आप साइंस के स्टूडेंट हैं, कहा जाता है वो ब्रिलियंट होते हैं।
<laughs> नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, बट हाँ ये है कि हाँ थोड़ा सा चीज़ों को समझने का तरीका थोड़ा अलग हो जाता है क्योंकि हम डीप में स्टडी कर चुके होते हैं।
क्या आप न्यूज़पेपर भी कोई पढ़ते हैं? कहा जाता है कि upsc aspirant को पता होना चाहिए देश में क्या चल रहा है।
नहीं, बिल्कुल, मैं पहले हिंदू प्रेफर करती थी बट अभी मैंने एक्सप्रेस इंडियन एक्सप्रेस पढ़ती हूँ मैं क्योंकि स्टार्टिंग में क्या होता है जब स्टार्टिंग में पढ़ना स्टार्ट करा तो चीज़ें समझ नहीं आ पाती थी। हिंदू में थोड़ा चीज़ें ज़्यादा आती हैं तो सारी पढ़ लेती थी एक्सप्रेस थोड़ा क्रिस्प आता है तो अब चीज़ें क्लियर हो गई तो वो प्रेफर मैं इस साल अटेम्प्ट दूँगी टू हाँ जी उसके लिए बिल्कुल तैयारी कर रही
आप फ़र्स्ट अटैम्प्ट कब देंगे? उसके लिए पूरी तैयारी कर रहे हैं। आप बताइए, आपका नाम अन्नू है और आप इस पीजी में कब से हैं?
मैं इनके साथ ही आई थी, चार से पाँच महीने हो गए हैं, अक्टूबर में आए थे हम यहाँ पे।
आपका जो ऑप्शनल सब्जेक्ट है, क्योंकि यूपीएससी की तैयारी करते हैं तो ऑप्शनल का होना बहुत ज़रूरी है और ग्रेजुएशन करना हो। तो आपका ऑप्शनल क्या है और क्या आप भी ग्रेजुएशन करके आए हैं? क्योंकि बहुत सारे जो यूपीएससी एस्पायरेंट है बिना ग्रेजुएशन करके पहले से ही आ जाते हैं, कहते हैं हमें पहले से ही तैयारी करनी है।
अ, पहले से वही मेरा भी था कि पहले मैं ग्रेजुएशन मेरी हो चुकी है, डीयू से ही हुई है, दौलत राम कॉलेज से। उस टाइम पे मैं थोड़ा बहुत पढ़ लेती थी, लेकिन वही है, कभी पढ़ लिया कभी नहीं। उसके बाद में मैंने सोचा कि मैं अपनी टोटल टाइम मैं इसी को दूँ, इसीलिए मैं mukherjee nagar में आई और यहाँ पर मैं चार पाँच महीने से हूँ। और अभी ऑप्शनल का मैं अभी कंफर्म नहीं हूँ, क्योंकि मैं नेक्स्ट ईयर इसका अटैम्प्ट देने जा रही हूँ, तो मैं मेरा बेस नहीं है इसमें, तो मैं पहले इसमें बेस के लिए प्रिपेयर कर रही हूँ।
तो अभी आप क्या पढ़ रहे हैं बेसिकली? क्या एनसीईआरटी पढ़ रही हैं या कुछ नोट्स हैं या फिर ऑनलाइन कहाँ से पढ़ रही हैं, कैसे पढ़ रही हैं?
अभी मैं एन सी आर टीज़ पढ़ रही हूँ, उनको कवर कर रही हूँ।
ओके, आज आपको हरियाणा के भी कई हज़ार स्टूडेंट देख रहे होंगे, उनको क्या कहना चाहेंगे जो यहाँ पे स्टडी करने के लिए आते हैं? तो आप इस माइक को लीजिए फिर बताइए। पास में पास कीजिए थोड़ा।
हरियाणा के हरियाणा के स्टूडेंट्स को मैं यही कहूँगी कि अगर यहाँ पर आ रहे हो तो पूरा मन बना के आओ।
हाँ
तो mukherjee nagar कोई ऐसी जगह, अच्छी जगह नहीं मैं कहूँगी कि यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई के, पढ़ाई का सारा ही माहौल हो, क्योंकि यहाँ पर कॉलेज के भी कुछ बच्चे रहते हैं, कोई वैसे भी रहते हैं, बहुत सारे अलग अलग तरीके के बच्चे हैं। तो अपना सोच समझ के आओ और सिर्फ पढ़ाई पर फोकस करो।
बिल्कुल। अभी आप आप भी साइंस वाले स्टूडेंट हैं क्या?
हाँ जी बिल्कुल।
दोनों लोग साइंस के हैं और दोनों हरियाणा के हैं, दोनों लोग ये शेयरिंग रूम में रहते हैं। एक चीज़ और मैं जानना चाहूँगा, ये जो शेयरिंग रूम है तो यहाँ पे जैसे न्यू एस्पिरेंट है उनको पता नहीं होता है, तो ये जो शेयरिंग रूम का आप रेंट कितना देते हैं दोनों लोग?
हम दोनों एट थाउजेंड पर हेड देते हैं और जो बिजली बिल वगैरह है वो चीज़ें अलग से।
यहाँ पे जो फूड है डेली चेंज होता है या एक जैसा ही मिलता है?
नहीं बिल्कुल चेंज होता है और तीनों टाइम अलग आता है और मतलब बेसिकली कि वीक में एक फिक्स शेड्यूल होता है हर वीक वही चीज़ आती है फिक्स।
और क्या जो बिजली का बिल है वो अलग से पे करते हैं, इसी में इंक्लूड है?
नहीं नहीं अलग से पे होता है अलग से एक्सक्लूडेड है बिजली का बिल।
मम्मी पापा को क्या कहना चाहेंगे, क्या आपकी जो स्टडी है वो अच्छी यहाँ से हो पा रही है?
बिल्कुल बिल्कुल मम्मी पापा को मतलब पता भी है बेसिकली डेली बातें होती हैं मम्मी पापा से उनको पता भी है अच्छे से स्टडी हो रही है और मैं इस प्लेटफॉर्म से भी कहना चाहूँगी बिल्कुल अच्छे से स्टडी हो रही है। बाकी अटेम्प्ट आ ही रहा है तो उसमें देखेंगे।
आप क्या कहना चाहेंगे अपने माता पिता को?
आ, यही है कि उन्होंने पढ़ने के लिए यहाँ भेजा है और यहाँ पर माहौल अच्छा है पढ़ने के लिए, अगर पढ़ना चाहो तो। <laughs> बस यही है कि पढ़ रहे हैं और करेंगे अटेम्प्ट। फर्स्ट अटेम्प्ट होगा मेरा तो।
हाँ, दोनों लोगों का ही फर्स्ट ही है लगभग, है ना? स्पेशली जो लड़कियां हैं, गर्ल्स हैं, उनके लिए क्या कहना चाहेंगे? क्योंकि जब भी मैं वीडियोस बनाने के लिए जाता हूँ तो जो लड़कियां हैं बहुत ज़्यादा कम आती हैं सामने कैमरा के, बोलना नहीं चाहती, कहती मुझे बोलना नहीं है या फिर मैं बोल नहीं पाती, मुझे शर्म आती है, कहीं ना कहीं बाद में भी इंटरव्यू देना है, तो वो बोलना क्यों नहीं चाहती? आखिर क्या उनकी समस्याएं और प्रॉब्लम हो सकती हैं? क्योंकि आप दोनों लड़कियां हैं तो आप बता सकती हैं क्या समस्याएं हो सकती हैं जिसकी वजह से वो लोग सामने नहीं आना चाहते।
देखो बेसिकली जिस जगह से हम आते हैं बेसिकली हरियाणा में थोड़ा सा हमेशा से था कि लड़कियों को थोड़ा सा बैकवर्ड रखा जाता था, बट मैं अभी टोटली मैं अपने आप से, और आप इसको भी देखोगे आपने, मैं लड़कियां बिल्कुल चेंज हो रही हैं और हर फ्रंट पे आगे आ रही हैं। अभी हमारे स्टेट से या हर जगह से हर लड़कियां हर बार टॉप भी कर रही है, तो ये चीज़ें काफ़ी पुरानी हो चुकी हैं और हम दूसरों को बोलते हैं, लड़कों को बोलते हैं, पेरेंट्स को बोलते हैं कि तुम ऐसा क्यों सोचते हो, बट जब तक हम ऐसा हम खुद सोचेंगे तो काम नहीं चलेगा। पहले खुद अच्छा सोचना स्टार्ट करो और आज के टाइम में कम्युनिकेशन स्किल सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो खुद के लिए बोलो, जब तुम खुद के लिए बोलोगे तब दूसरे तुम्हारे लिए बोलेंगे।
बिल्कुल। दोस्तों, अगर आप भी mukherjee nagar में रहते हैं, करोल बाग रहते हैं, old Rajendra Nagar, Wazirabad, GTB Nagar, mukherjee nagar, Nehru Vihar, Indira Vikas colony और इंदिरा विहार में, और हमारे साथ अगर आप भी अपना वीडियो शेयर करना चाहते हैं तो हमारे इंस्टाग्राम आईडी पे जाकर के आप मेंशन कर सकते हैं। हमने अब तक बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं, आपका वीडियो भी लाखों लोगों तक शेयर करेंगे। और आपको लगता है कि हम कुछ पूछना भूल गए हैं तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, आपके विचार सादर आमंत्रित हैं, हम उन पर भी हमेशा ध्यान देते हैं। एक चीज़ और मैं जानना चाहूँगा, यहाँ जो पीजी के ओनर हैं, पायल पीजी के, उनका बिहेवियर कैसा है, आप बताइए।
आ, वो बहुत ही स्वीट है पहली बात तो, और मतलब बिल्कुल भी कई कई पीजी के ओनर होते हैं कि जो बहुत ही ज़्यादा रूड बिहेव करते हैं कई बार, तो इनका ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हम कुछ भी अगर हमें कोई प्रॉब्लम होती है, कोई अगर दिक्कत आ जाती है तो ये उस चीज़ को सुनते हैं और उसको क- जल्द से जल्द करते भी हैं, डिपेंड ऑन की प्रॉब्लम कैसी है। और बिहेवियर बहुत अच्छा है। और
क्या आप लाइब्रेरी भी जाते हैं या नहीं?
नहीं, मैं लाइब्रेरी नहीं जाती, मैं पहले जाती थी, अभी एक महीने, एक डेढ़ महीने से मैं नहीं जा रही।
आप कौन सा न्यूज़पेपर पढ़ते हैं?
द हिंदू।
दोनों लोग।
अब मैं एक्सप्रेस प्रेफर कर रही हूँ।
ये
आप दूसरा पढ़ते हैं और आप दूसरा।
हाँ जी।
यहाँ पे बहुत सारे लोग कहते हैं कि मैगजीन पढ़ना चाहिए और कोई कहता है न्यूज़पेपर पढ़ना चाहिए, तो ये क्या समस्या है?
देखो जब हम स्टार्टिंग में प्रिपरेशन करना स्टार्ट करते हैं ना, तो हमें इतना वर्ल्ड में क्या हो रहा है या बेसिक चीज़ें हमें बहुत सारी नहीं पता होती, तब हमें क्या करना चाहिए, अपना मतलब बेसिक इन्फॉर्मेशन पे फोकस करना चाहिए। उसके लिए न्यूज़पेपर, मैगजीन, जितना मतलब नॉलेज गैदर कर सके वो करे। बट जब तुम्हें लगे हाँ कि तुम्हें बेसिक चीज़ें समझ आ रही हैं तो तब तुम सेलेक्टिव हो जाओ चीज़ों को लेके कि अब मैं जैसे बहुत ही जैसे यो, योजना का मैं पर्टिकुलर देखती हूँ कि हर मंथ अगर मेरे काम का है तो ही मैं पढ़ती हूँ, अदरवाइज मैं नहीं पढ़ती क्योंकि मेरा बेसिक हो चुका है। तो डिपेंड कर रहा है तुम कौन सी स्टेज पे हो प्रिपरेशन के। अगर तुम स्टार्टिंग में हो तो तुम पढ़ो क्योंकि तुम्हें नहीं पता होता। अगर तुम क्लियर हो चुके हैं तो बेसिक, तो फिर तुम सेलेक्टिव हो जाओ चीज़ों, क्योंकि टाइम कम होता है।
आप दोनों लोग हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं या इंग्लिश के? क्योंकि ये जो पूरा यहाँ mukherjee nagar है, कहा जाता है यहाँ हिंदी मीडियम के स्टूडेंट का पूरा कब्जा है।
नहीं नहीं, हम दोनों ही इंग्लिश मीडियम से प्रिपेयर कर रहे हैं और ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बहुत सारे स्टूडेंट इंग्लिश से कर रहे हैं। बेसिकली यहाँ पे कंफर्टेबल है तो इसलिए हमने यहीं पे और तैयारी की और ऐसे कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है, बिल्कुल भी नहीं आ रही है। टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल है, मटेरियल भी अवेलेबल है।
दोस्तों आपको पता है हरियाणा कहीं पे भी पीछे नहीं है, खेल में सबसे आगे हमेशा रहता है खेल कूद में, और यूपीएससी में भी अब बिल्कुल पीछे नहीं रहेगा, क्योंकि ऐसे एस्पिरेंट अगर यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं बहुत और आगे जाने वाला है। और वैसे भी हरियाणा कहीं पीछे है नहीं, बहुत आगे जा रहा है हरियाणा।
बिल्कुल बिल्कुल, हर चीज़ में आगे जा रहा है। अ, वही आपने जैसे बात करी खेल में, पढ़ाई में, और इवन हर साल टॉपर निकल रहे हैं यूपीएससी के भी हरियाणा से, और आगे आने वाले टाइम में भी लग, निकलेंगे। और लड़कों और लड़कियों में कोई फ़र्क नहीं है। तो मैं बेसिकली पेरेंट्स को भी सब लड़कियों को बोलूँगी आओ और पढ़ पढ़ो, यहाँ पे एनवायरनमेंट अच्छा है।
अगर बुक्स की बात की जाए तो यहाँ पे आपकी कौन-कौन सी बुक्स हैं जो आप पढ़ चुके हैं या पढ़ रहे हैं अभी?
आ, वैसे बुक्स तो वहाँ पे भी रखी हैं और कुछ यहाँ पे जो अभी बेसिकली आजकल मैं पढ़ रही हूँ वो यहाँ पे हैं। तो अ- अभी मैं मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ रही थी, स्पेक्ट्रम ये वाली, तो यही रखी है और एनसीईआरटी वगैरह ही रखी है ज़्यादा बुक मैं प्रेफर।
क्या एनसीईआरटी पढ़ना बेहद ज़रूरी है क्या शुरुआत में?
जी बिल्कुल, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और अगर तुम्हारा वो बैकग्राउंड नहीं है ना बिल्कुल भी, तो एन सी आर टीज़ तो मस्ट है, और बैकग्राउंड हो तो भी वो मस्ट है, क्योंकि UPSC is totally based on N C R Ts. अगर एन सी आर टी हैं तो ही यूपीएससी है एक तरीके से, तो एन सी आर टी पढ़ना बहुत ज़रूरी है।
शुरुआत में यहाँ पे क्या दिक्कतें आई थी जब आप घर से आए थे? क्योंकि जब पहली बार आते हैं ना यहाँ पे घर की बड़ा याद आती है, कहते हैं इतना बड़ा घर छोड़ के आए और यहाँ छोटे छोटे जगह रहते हैं, तो कैसा लगता है शुरुआत में, क्या मन लगता है या नहीं?
नहीं देखो, हम एक तो दोनों ने कॉलेज यहीं से करा है तो बेसिकली रूम भी स्पेसियस है, तो हाँ, देखो थोड़ी तो प्रॉब्लम हर जगह होगी, आप अपने घर से आ रहे हो प्रॉब्लम होती है, बट हाँ यहाँ पे सब एनवायरनमेंट अच्छा है तो एडजस्ट हो जाता है, इतना खा, खास कोई हमें दिक्कत नहीं आई।
आपको क्या दिक्कत आई?
नहीं, मुझे बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं आती है। मैं चार साल से बाहर ही हूँ और ऐसा मन लगने वाली ना लगने वाली कोई दिक्कत मुझे नहीं आती है।
आप भी गर्ल्स को कुछ स्पेशल कहना चाहेंगे, क्योंकि हरियाणा की लड़कियाँ भी पीछे नहीं है बिल्कुल भी।
गर्ल्स को मैं यही कहूँगी कि आप जो भी करना चाहते हैं आप उसको करें। हरियाणा में मेन प्रॉब्लम होती है कि आपके इंटरेस्ट वगैरह को थोड़ा सा सप्रेस कर दिया जाता है, तो उस चीज़ का हो सके तो उस चीज़ को अपने इंटरेस्ट को परस्यू करने की कोशिश करें।
तो मैं यही कहना चाहती हूँ कि लड़कियाँ जो भी हैं पढ़ना चाहें तो वो मन लगा के पढ़ें।
आईएएस क्यों बनना चाहते हैं? सबसे बड़ी परीक्षाओं में से एक परीक्षा होती है यूपीएससी, इसको क्यों क्रैक करना चाहते हैं?
बेसिकली uh, मैं मैंने जो मेरे साथ सबसे बड़ी दिक्कत ये आई थी कि मेरे पास किसी की गाइडेंस नहीं थी और ना मैंने coaching ली तो थोड़ा सा दिक्कत ऑब्वियसली आई कि कैसे क्या करूँ कैसे नहीं करूँ। बट जब मैंने एनसीईआरटी पढ़ना स्टार्ट करी तो मतलब मेरा हमेशा से जियोग्राफी की साइड थोड़ा सा माइंड था कि हाँ इस चीज़ को परस्यू करो। मेरा थोड़ा साइंटिफिक बैकग्राउंड है जियोग्राफी थोड़ी साइंटिफिक होती है तो वहाँ से मेरा क्लियर हो गया था कि ऑप्शनल तो जियोग्राफी लेना है। और तो वहाँ से कंफर्म हो गया था। फिर और उसके बाद आपने क्या पूछा था कि I S क्यों बनना चाहते हैं?
हाँ।
<laughs> तो बेसिकली मेरा हमेशा से थोड़ा ना सोशल इश्यूज़ में या दूसरों की प्रॉब्लम्स में थोड़ा सा माइंड रहा है कि अच्छा अगर ये चीज़ें यहाँ मैं होती तो कैसे सोल्व कर पाती। तो I think हम मिडिल क्लास या जैसे नॉर्मल लोगों के लिए एक ही प्लेटफॉर्म है ये चीज़ें करने का, वो यूपीएससी है। तो बेसिकली यही चीज़ें हैं कि हाँ अपना जो प्रॉब्लम सोल्व करना है या अपना टैलेंट कहीं शो करने का।
बिल्कुल। दोस्तों, अगर आपको ऐसा लगता है हम कुछ पूछ आपको ऐसा लगता है कि हम कुछ पूछना भूल गए हैं तो आप लिखिए, उन पर हम ध्यान ज़रूर देंगे। ये शेयरिंग रूम था पायल पीजी में और ये दोनों लोग यहाँ पे रहते हैं, अन्नू और रितिका। इनसे हमने बात की आज की वीडियो में। और जैसे कि बहुत सारे दोस्त ये कह रहे थे लगातार आप जो हरियाणा के स्टूडेंट हैं उनके साथ भी वीडियो बनाइए, तो हमने आज ये वीडियो बनाया है आपके लिए स्पेशल। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी और वीडियो में। आप हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ाई करते रहिए और यूं ही आगे बढ़ते रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।